Hey, so hello everyone, this is Aakash Kandoi and I hope everyone of you is doing absolutely amazing. जिसका सबको था इंतजार, एफआर का धमाकेदार एबीसी एनालिसिस आपके लिए प्रस्तुत करूंगा इस वीडियो के अंदर। एबीसी के साथ साथ हर चैप्टर में कौन से एरिया पे फोकस करना है वो भी बताने वाला हूं, पूरा अच्छे से डिस्कस करेंगे, लेकिन शांति से पूरा वीडियो देखना, छोटा सा वीडियो रखेंगे, सबको डिस्कशन करेंगे। ये फाइल आपको कॉपी करने का जरूरत नहीं है। आप बोलोगे फाइल दे दो सर, फाइल मेरे जो टेलीग्राम है उस पर अपलोड कर दूंगा, उस टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, तो वो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन जरूर कर लेना, क्योंकि काफी सारे अपडेट्स एफआर को लेकर, जैसे इसमें काफी सारे ट्रिकी कंसेप्ट भी है, वो सबके मैं वीडियो डालने वाला हूं यूट्यूब के ऊपर, छोटे छोटे वीडियोस, रिवीजन वीडियोस आएंगे, है ना। तो उस पर जो भी मैं कंटेंट डालूंगा वो मैं टेलीग्राम पे अपडेट करता हूं, तो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना। उसके अलावा सेम चीज with the YouTube channel, do subscribe to the YouTube channel ताकि आपको नोटिफिकेशन आ जाए जब भी मैं ऐसा वीडियो लूं, वरना बोलोगे मालूम ही नहीं पड़ा सर, आपने ले भी लिया हमको मालूम ही नहीं पड़ा, ठीक है। उसके अलावा मेरे जो बैचेस है those are available on bbvirtuals.com, उस पर मेरा दो बैच है, एक है exam oriented batch which is just like a regular batch, है ना, which is applicable for May and November 23, और एक है हमारा फुल फास्ट ट्रैक बैच, ठीक है, ये वाला fast track batch which is again applicable for May and November 23। उसके बाद जो न्यू सिलेबस के हिसाब से एक बैच है वो भी हम कंडक्ट करने वाले हैं, जो आपको रेगुलर बैच नाम से दिख रहा है, that is going to as per new syllabus, ठीक है। तो डिटेल्स के लिए you can visit the BB virtual site, तो आपको वो भी मिल जाएगा, ठीक है। न्यू सिलेबस मतलब मई 24 एंड ऑनवर्ड्स वालों के लिए बैचेस। चलो anyways, now let's start with the discussion of FR का एबीसी एनालिसिस, ठीक है। सुनना, <coughs> सबसे पहले ध्यान रखना, जब मैं A category, B category, C category की बात करूंगा, अगर कोई ऐसा करने वाला है कि मैं ए कर लूंगा बी और सी छोड़ दूंगा, या मैं ए बी कर लूंगा सी छोड़ दूंगा, भाई वीडियो मत देखो, आपके लिए नहीं है ये वीडियो। तो सर एबीसी का फायदा क्या हुआ? एबीसी का फायदा ये होता है कि आपको फोकस एरिया मालूम पड़ता है कि मेन मेन ये फोकस एरिया, इसको मैं एक रिवीजन एक्स्ट्रा करूंगा। तुम समझ रहे हो क्या? बाकी टॉपिक्स कच्चे पक्के हुए चलता है, बाकी टॉपिक्स पर फोकस, मतलब फोकस इन the sense उस पर दो रिवीजन करो, बाकी इंपॉर्टेंट पर तीन रिवीजन करो, वैसा होता है। तो आपको प्रायोरिटीज मिलती है, you have to set the priorities कि मैं इसको प्रायोरिटाइज करूंगा, ये मेरा कच्चा पक्का रहेगा, इसको मैं रिफर कर लूंगा तो भी चल जाएगा, वैसा छोड़ना मत कुछ भी। एफआर में 70 प्लस चाहिए तो सिलेक्टिव स्टडी से एफआर में 70 प्लस नहीं आता है, पूरा पढ़ने से एफआर में 70 प्लस आता है, सिलेक्टिव स्टडी से 50 55 ऐसा आ सकता है, बराबर ध्यान रखना। तो हो सके तो पूरा कवर करो, टाइम कंस्ट्रेंट है तो अकॉर्डिंगली you can select, ठीक है। चलो आ जाओ, सबसे पहले ए कैटेगरी की बात करते हैं। सबसे पहले फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स, वो तो हमको सबको पता है, लेकिन फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स के लिए मई 23 के लिए कौन से फोकस एरियाज है? सबसे पहले एक क्वेश्चन है कंपाउंड फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट का, जिसमें ट्रांजैक्शन कॉस्ट भी आता है, क्लास में आपने करवाया भी है वो क्वेश्चन, बराबर, वो क्वेश्चन एक इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा जहां होती है pre existing relationship, parent subsidiary, employer employee, lessor lessee, वो वाले। फिर मॉडिफिकेशन, बड़े बड़े दो क्वेश्चन है, इलस्ट्रेशन मुझे मेरे किताब का क्वेश्चन भी याद है 123 एंड 124, याद है from borrowers point of from lenders point of view, वो वाला। फिर derivative, embedded derivative, hedge accounting, ये इंपॉर्टेंट है, बराबर ध्यान रखना। आप बोलोगे सभी इंपॉर्टेंट, सभी इंपॉर्टेंट नहीं है भाई, ये, ये जो बताया उतना पार्ट इंपॉर्टेंट हो गया, ठीक है। उसके अलावा बिजनेस कॉम्बिनेशन, मेरे को लगता है मई 23 में बिजनेस कॉम्बिनेशन से बड़ा वाला क्वेश्चन आएगा, 100% बड़ा वाला क्वेश्चन यहाँ से आएगा, मेरे को ऐसा लगता है, ठीक है। तो बड़े क्वेश्चन जो है ना वो सब करके जाना, ठीक है, ज्यादा बड़े क्वेश्चन है नहीं, बट जितने भी है करके जाना, पहला चीज। सेकंड चीज, <coughs> एक और क्वेश्चन है जो कंबाइंड क्वेश्चन है, जिसमें इंडेस ट्रिपल वन और वन जीरो थ्री का क्वेश्चन है, जो अगर आप मेरे क्लास के स्टूडेंट हो तो ये कॉमन पूल का पार्ट बनता है। अब कॉमन पूल क्या होता है वो मेरे क्लास वाले बच्चों को समझेगा, जो बाकी स्टूडेंट से इग्नोर करो। तो कॉमन पूल वाले पार्ट का एक पार्ट बनता है, एक क्वेश्चन है which is the combination of Ind AS triple one that is joint arrangements and 103 illustration 53, वो इंपॉर्टेंट है, वो भी करके जाना, ठीक है। बाकी तो करना ही है, बट ये फोकस एरियाज है। 110 में मेरे को लगता है बिग क्वेश्चन आया तो दो क्वेश्चन में से आ सकता है। एक है आपका राम एंड कृष्णा लिमिटेड वाला क्वेश्चन है ना, वो that is illustration number 64 I guess अपने किताब का। और एक जैन 21 का क्वेश्चन था जो अपने एमटीपी आरटीपी पास पेपर के सेक्शन में एग्जिस्ट करता है, जो जैन 21 के एग्जाम में आता है। रेफरेंस इसलिए दिया ताकि कोई मेरे से ना पढ़ा हो, जिसके बाद दूसरी किताब हो तो मालूम तो पड़े कौन से क्वेश्चन की बात करो वो। तो बड़े क्वेश्चन में से वो इंपॉर्टेंट है। फिर स्टेप एक्विजिशन के जो क्वेश्चन है वो इंपॉर्टेंट, और disposal with loss of control without loss of control उसके क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बराबर। उसके बाद आएगा इंडेस 102 का, उसके ऊपर एक क्वेश्चन है इंट्रिंसिक वैल्यू का, जिधर फेयर वैल्यू भी दिया जिधर इंट्रिंसिक वैल्यू भी दिया है, वो वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। और मॉडिफिकेशन वाले क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर इंडेस 115, लोगों को लगता है बहुत बड़ा इंडेस है, होगा, लेकिन अगर आपको उसको टैकल करना है, जब आप कंसेप्ट पढ़ोगे तो मैं बताता हूं, आप पता है कैसे करने का, कंसेप्ट आपको सिर्फ मालूम होने चाहिए, कंसेप्ट रट्टा मत मारना, फोकस मोर ऑन क्वेश्चंस। एक बार कंसेप्ट मोटा मोटी ओवरव्यू है आपको तो क्वेश्चन पर जाके फोकस करने का। उसके अलावा पास्ट 3 अटेम्प्ट्स के जो आरटीपी एमटीपी और पास्ट एग्जाम के क्वेश्चन है जरूर करके जाना। मेरे को लगता है 115 में से इस बार आपको पता है अपनी किताब में एक सेक्शन है पास्ट, अ, पेपर आरटीपी एमटीपी का एक सेक्शन है, जिसमें से वही क्वेश्चन है जो मॉडल में नहीं है लेकिन आरटीपी एमटीपी वगैरह में आया, वो सेक्शन के जितने भी क्वेश्चन है वो इंपॉर्टेंट है। और उसमें क्वेश्चन है कस्टमर लॉयल्टी पॉइंट्स वाला, भाई साहब मेरे को है ना वो एकदम होप देता है कि वो आएगा एग्जाम के अंदर, तो करके चले जाना। सर ये हमको तो डिफिकल्ट लगता है, इसके ऊपर मैं वीडियो डाल दूँगा यूट्यूब के ऊपर, पक्की बात, ठीक है। मेरे चैनल पे ही आएगा, उस वीडियो का <clears throat> जो नोट्स वगैरह वो टेलीग्राम पे डाल दूँगा, वीडियो यूट्यूब पे डाल दूँगा, यूट्यूब को सब्सक्राइब करके रख लो, <coughs> रख लो और टेलीग्राम भी ज्वाइन करके रख लेना, तो अपडेट कर दूँगा उसके ऊपर। तो मुझे लगता है वो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो आ सकता है, चिंता मत करो, करवा दूँगा। फिर आता है 116। 116 में लेसॉर का जो अकाउंटिंग है, जिसमें lessor is a dealer manufacturer, वो वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है। Sale and lease back important है। और लेसी का अकाउंटिंग में एक क्वेश्चन है जहाँ lease is in foreign currency, जहाँ आप पेमेंट्स फॉरेन करेंसी में कर रहे हो, तो वो एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके अलावा एनालिसिस ऑफ एफएस, जिसमें करेक्टेड बैलेंस शीट वाले क्वेश्चन है, वो इंपॉर्टेंट है।
फिर जॉइंट अरेंजमेंट के अंदर एक क्वेश्चन है, कंसेप्ट क्वेश्चन है, जिसमें अपने को डेफिनेशन अप्लाई करके बताना है कि ये जॉइंट वेंचर है या जॉइंट ऑपरेशन है, वैसा एक बड़ा क्वेश्चन है जो मेरे ख्याल से एक दो अटेम्प्ट पहले आरटीपीएमटी में आया था, अपने किताब में मैं कर, क्लास में करवाया भी था मैंने आपको वाला क्वेश्चन, वो इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा अपने किताब का इलस्ट्रेशन 23, 24, 25 वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर आपको मेरी, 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 मेरी किताब नहीं है तो मॉड्यूल के आखिरी तीन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है अगर आपको वैसा देखना है तो, ठीक है। उसके बाद इंडिया 16 पीपी, पीपी मेरे को लगता है आएगा एग्जाम के अंदर और इसमें 100% आएगा मेरे को लगता है। और आएगा तो कौन सा क्वेश्चन आएगा, या तो डीकमीशनिंग वाले जितने भी क्वेश्चन है उसमें से आएगा, या फिर एक इलस्ट्रेशन 25 अपने किताब में जिधर मशीनरी का लेजर पूछा है, जिसमें बीच में अपना क्या बोलते हैं रिवैल्यूएशन गेन भी हुआ है, रिवैल्यूएशन लॉस भी हुआ है, बाद में मशीन सेल भी कर दिया, वो वाला क्वेश्चन, तो वो इंपॉर्टेंट मेरे को लगता है। ध्यान रखना, सिर्फ इतना मत पढ़ के जाना, ये प्रायोरिटाइज करना, इसको तो पढ़ना ही है, ये अच्छे से करके जाना और, और अच्छे से करके जाना है, इसको ध्यान रखना। फिर इंप्लॉय बेनिफिट्स, उसमें दो टाइप के क्वेश्चंस है, एक डिफाइंड बेनिफिट प्लान के क्वेश्चंस और एक लीव कंपेंसेशन वाले क्वेश्चंस। फिर 23 बोरिंग कॉस्ट, ये सब एक कैटेगरी की बात कर रहा हूँ, 23 बोरिंग कॉस्ट है, 38 इंटेंजिबल और 101 फर्स्ट टाइम अडॉप्शन, ठीक है। ये आपके बन जाते हैं कुछ 10-12 टॉपिक, एफआर में 34 से 36 टॉपिक्स है, उसमें से ये 10-12 टॉपिक आपके लिए एक कैटेगरी में आ जाते हैं। देखो ये जो कैटेगरी है ना, ये फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट 103, 110, 102, 115, 116, ये तो आपका वैसे भी एक कैटेगरी है, तो इसमें से 50% पेपर निकलता है। Apart from that these few topics I am expecting कि एग्जाम में आएगा डेफिनेटली। और उसमें से भी फोकस एरिया आपको मैंने बताया, ज्यादा फोकस किस पे करना, पढ़ना पूरा फोकस एरिया बता रहा हूँ। कल को मेरे को कोई उठ के मैसेज किया कि सर मैंने तो ए पढ़ा उसमें से नहीं आया, भाई पहले बता रहा हूँ आप रिस्क ले रहे हो, फिर वैसा मत करना, प्रायोरिटी सेट करना सिखा रहा हूँ, सिलेक्टिव स्टडी करना नहीं बता रहा हूँ, ठीक है। आगे बी कैटेगरी में इंडेक्स 1 में वो तीन कंसेप्ट इंपॉर्टेंट होते हैं, करंट एसेट का डेफिनेशन, करंट लायबिलिटी का डेफिनेशन, उस पर क्वेश्चंस, और breach of long term loan arrangement वाले क्वेश्चन। फिर इन्वेंट्री कर लेना। कैश फ्लो में दो पार्ट मेरे को लगता है इंपॉर्टेंट है, एक कंसोलिडेटेड कैश फ्लो बनाना सिखाते हैं और एक <coughs> फॉरेन एक्सचेंज गेन लॉस का कैश फ्लो स्टेटमेंट में रिपोर्टिंग कैसा होता है वो। फिर आता है इंडेक्स 10, इंडेक्स 10 अच्छे से करके जाना, उसमें एक क्वेश्चन है, एक जैन 21 के एग्जाम में क्वेश्चन आया था वाटर लीकेज वाला, है ना, वो वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लगता है मेरे को। फिर इंडेक्स 12 इनकम टैक्सेस के बी कैटेगरी में, इसमें पता है कौन से क्वेश्चंस, इंडेक्स 12 में ऐसे कुछ क्वेश्चन है जहां एक क्वेश्चन में 3-4 केस पूछता है, मतलब वो अलग-अलग केस में फिर पूछता है, बता पहले केस का डीटीए कितना, सेकंड केस का डीटीए कितना, थर्ड केस का डीटीए कितना, फोर्थ केस का डीटीए कितना, ऐसे 3-4 केसेस वाले क्वेश्चंस है, वो इंपॉर्टेंट है। उसमें करंट टैक्स और डिफर्ड टैक्स आपको दोनों निकालने बोलता है, है ना। आपको चाहिए तो मैं दिखाता हूँ कौन से क्वेश्चन की बात कर रहा हूँ। जैसे देखो ये सब क्वेश्चन की बात कर रहा हूँ, जैसे इलस्ट्रेशन नंबर 9 है जिसमें 1 2 3 केस है, फिर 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 एक और क्वेश्चन है, ये इलस्ट्रेशन नंबर 16 है, कितने 4 केस है, 1 2 3 4 केस है, ये जिसमें मल्टीपल केसेस है, वो वाले क्वेश्चन मेरे को ज्यादा लगता है इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। कौन से, इंडेक्स 20, इंडेक्स 12 में बी कैटेगरी में। फिर गवर्नमेंट ग्रांट्स, एक क्वेश्चन है जिधर 109 दैट इज फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स और गवर्नमेंट ग्रांट कंबाइन हो जाता है, रिलेशनशिप वाला क्वेश्चन, बराबर क्या, तो वो जो भी डे 1 पे डिफरेंस आता है उसको अपन गवर्नमेंट ग्रांट ट्रीट करता है एज पर इंडेक्स 109, तो एक कंबाइंड क्वेश्चन है, वो भी इंपॉर्टेंट है। फिर आता है इंडेक्स 21, 21 में <coughs> कौन से कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एक तो फॉरेन ऑपरेशन का ट्रांसलेशन करना, एक बड़ा क्वेश्चन भी है जो आपने क्लास में किया भी था, जिसमें ना दो चौदह मार्क का क्वेश्चन था एक, बराबर, जिसमें पहले तो वो बोलता है कि तुम बताओ कौन सा मॉनेटरी कौन सा नॉन मॉनेटरी, और फिर वो तुमको बोलता है कि तुम अभी ट्रांसलेट करके बताओ। तो वो, वो वैसे, वैसे वाले पार्ट इंपॉर्टेंट है जहां ट्रांसलेशन सिखाता है। और दूसरा एक इंटर कंपनी लोन पे यूआर पे एडजस्टमेंट आता है, जहां पेरेंट ने सब्सिडी को लोन दिया, वो वाला, तो एक वो क्वेश्चन वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसका थर्टी थ्री में, थर्टी थ्री में राइट शेयर्स के क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। एक था पार्टिसिपेटिंग इक्विटी शेयर्स, वो वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है। फिर एक में बोलता है कि सब्सिडरी और ग्रुप का बेसिक और डायलूटेड निकाल के बताओ, वो इंपॉर्टेंट। और एक कंटिंजेंट इशूएबल शेयर्स वाला, जिसमें क्वेश्चन है रिटेल क्वेश्चन के, रिटेल स्टोर्स के ऊपर, कि रिटेल स्टोर्स खोलोगे तो हम आपको उतना उतना शेयर देंगे वैसा। तो ये चार एरिया ज्यादा फोकस करना है इसके ऊपर, ठीक है। Right shares, participating equity shares, subsidiary का group and diluted, subsidiary and group का बेसिक एंड डायलूटेड ईपीएस, और वो कंटिंजेंटली इशूएबल शेयर्स वाला पॉइंट। फिर थर्टी फोर है इंटरिम फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, इस पे आप directly focus more on questions. कुछ एक ऐसे इंडेक्स है जिसमें ना आप डायरेक्टली क्वेश्चन करोगे तो भी चल जाएगा, मैं चाहिए तो उसके एक ऊपर एक अलग से वीडियो बना दूंगा, तो इसमें भी आप फोकस ज्यादा रखना क्वेश्चंस के ऊपर। फिर थर्टी सिक्स के ऊपर एक कंसेप्ट है ग्रॉसिंग अप वाला कंसेप्ट, ये जो मेरे क्लास के बच्चों को बता दूं ये कॉमन पूल वाला पार्ट है, तो कॉमन पूल में कवर होएगा। अब कॉमन पूल क्या वापस से बता रहा हूँ, जिसने मेरे से नहीं पढ़ा उनको समझेगा नहीं, वो छोड़ दो। बट इंपेयरमेंट के ऊपर एक ग्रॉसिंग अप वाला कंसेप्ट है, वो इंपॉर्टेंट है, जिसमें अपन गुडविल को ग्रॉस अप करते हैं, है ना, वो वाला। फिर थर्टी सेवन प्रोविजंस, थर्टी सेवन वाले इंडेक्स में जो मॉडल के क्वेश्चंस है उसमें इतना मजा नहीं है, लेकिन जो पास तीन चार आइटम के आरटीपी में अगर कुछ क्वेश्चंस दिखे आपको इंडेक्स थर्टी सेवन के, तो वो कर लेना। जैसे मेरे किताब में वो सेक्शन है ना पिछले पीछे वाला एमटीपी आरटीपी पास पेपर का सेक्शन वाला, वो वाले सारे क्वेश्चंस करके चले जाना। फोर्टी में एक क्वेश्चन है जिसमें फोर्टी और सिक्सटीन कंबाइन होकर आता है, वो वन जीरो फाइव कर लेना, सीएसआर कर लेना, ये मेरे को बी कैटेगरी लगती है। अच्छा सीएसआर आप पता है क्यों हो सकता है, क्योंकि जब नया सिलेबस आएगा मई ट्वेंटी फोर से तो सीएसआर निकल जाएगा, तो इसको श्रद्धांजलि देने के लिए कभी भी उठ के आ जाएगा, ये कर लेना, ठीक है। फिर आता है सी कैटेगरी, उसमें टॉपिक है कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क, इस पर तो आप डायरेक्टली क्वेश्चंस कर लेना, डायरेक्टली क्वेश्चंस, बराबर, जो भी क्वेश्चंस है वो डायरेक्टली कर लेना, लास्ट में करना। It is just like analysis of financial statements, इसमें पूरे इंडेक्स का ज्ञान लगता है अपने को, तो लास्ट में करोगे चलेगा। फिर इंडेक्स एट, ट्वेंटी फोर, फोर्टी वन, one zero eight, one zero eight में स्पेसिफिकली बता रहा हूँ एक क्वेश्चन है जिसमें ना फॉर्मेट बेस्ड क्वेश्चन है, जिसमें पूरा ऑपरेटिंग सेगमेंट को आप कैसे फॉर्मेट में रिपोर्ट करोगे, वो एक बड़ा सा क्वेश्चन है, दस या आठ मार्क का आता, पहले आ भी चुका है वो, तो वो फॉर्मेट वाला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, वो आपको रट्टा ही मारना, याद ही करना होता है, वो करके चले जाना। फिर one one three, twenty seven, twenty eight, अच्छा ट्वेंटी एट भले सी कैटेगरी में, लेकिन इसमें एक पॉइंट है लॉस मेकिंग एसोसिएट का क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है भाई, वो कब से आरटीपी एमटीपी में कभी तो आया था, फिर मॉडल में भी आ गया, <coughs> एग्जाम आने देर लगेगी नहीं इसको, तो ये वाला पार्ट। और फिर इंटीग्रेटेड रिपोर्टिंग, ठीक है, बस। तो ये हमारा एबीसी एनालिसिस था। इस फाइल को मैं डाल दूंगा टेलीग्राम के ऊपर, ठीक है, ज्वाइन कर लेना, यूट्यूब को सब्सक्राइब कर लेना, कुछ दिक्कत है कमेंट कर देना। एबीसी अगर आपको लगता है कि आपके लिए काम का हो सकता है तो ज़रूर कमेंट करके जाना, ताकि मुझे मालूम पड़े कि आपके लिए यूजफुल था कि नहीं था। बाकी मेरे बैचेस, दो बैचेस है मई ट्वेंटी थ्री नवंबर ट्वेंटी थ्री के लिए, वेबसाइट पे जाके आप जो भी डिटेल्स है वो पता लगा सकते हो, ठीक है। और जो न्यू सिलेबस वाला अगर कोई बच्चा देख रहा है मई ट्वेंटी फोर ऑनवर्ड्स, उनके लिए भी रेगुलर बैच आ रहा है, वेबसाइट पे सारे डिटेल्स है, ठीक है। तो I hope this was helpful for you. तो thank you so much everyone, do share with your friends, and कुछ दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन आप ही का है, ठीक है। तो टेंशन मत लो, भाई आया सब करा के जाएगा, बराबर। रिवीजन वीडियोस जो भी क्रिटिकल चीज़ें सब मैं आपको देता हुआ चलूंगा, चिंता आपको करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो thank you so much everyone, bye bye everyone, take care and please keep working hard, okay. चलो बाय बाय। अच्छा एक और चीज आपको अगर अब तक नहीं पता है तो मैं बता दूं, हम आ रहे इंडिया टूर पे आपके शहर में, बराबर। <coughs> तो मैं, Shubham sir, Sankalp sir, Vishal sir and Bibi sir, आपके चाहिए हम सब आ रहे हैं आपके शहर में, बराबर। तो अगर आपको इंडिया टूर पे अगर आपने रजिस्टर कर लिया तो वेरी गुड, रजिस्टर नहीं किया है तो आप कर सकते हो बीबी वर्चुअल्स की वेबसाइट पे। सर कब कब है तो यहाँ स्केड्यूल भी दिया हुआ है, आप यहाँ क्लिक करोगे आपको स्केड्यूल मिल जाएगा। तो you can, अ, अगर आपके सिटी में हो तो आप डेफिनेटली अटेंड इसको कर सकते हो। तो अगर आप आने वाले हो तो मिलते हैं आपके शहर में। I am very excited for the India tour, I hope you are too. तो see you everyone, bye bye everyone, take care, see you all, bye bye.